जो आज हम बात करने जा रहे हैं वो है Basic safety rules. ठीक है, हर काम को करने के लिए फैक्ट्री हो या कंस्ट्रक्शन लाइन हो, वहाँ के हर जगह के Basic safety rules कुछ होते हैं। ठीक है, Basic safety rules वो कैसे बनते हैं? मान लीजिए कहीं भी कुछ एक्सीडेंट होते हैं, ठीक है, एक्सीडेंट होते हैं, दुर्घटनाएँ होती है, उन घटनाओं का फिर बाद में निरीक्षण किया जाता है, रूट कॉज निकाला जाता है। उन रूट कॉज को, को निकलने के बावजूद उसके बाद में जो परिणाम निकले उसके, उसमें जो फाइंड ऑफ किया जाता है, उसके बाद में जो रूल्स बनाए जाते हैं उनको वो Basic safety rules होते हैं ना, कि ऐसी घटनाएँ क्यों हुई थी, वो Basic safety rules. तो आज Basic safety rules की हम बात करते हैं। तो Basic safety rules क्या होता है भाई हमारे काम करने के लिए? सबसे पहले सबसे पहले हमारी कंस्ट्रक्शन साइंस का बेसिक रूल है पीपीईज का होना, प्रॉपर तरीके का पीपीई सभी के पास में होना, नंबर एक बात ये, ठीक है। पीपीई सही रहेगा तो 50% हम जो भी एक्सीडेंट है उसको हम उससे हम बच सकते हैं, ठीक है। तो पीपीई का सही तरीके का होना। दूसरा है इंडक्शन ट्रेनिंग, जैसे हम आप, आप आज को बता रहे हैं आप लोग, इंडक्शन ट्रेनिंग, जो भी ट्रेनिंग आपको अगर रहेगी प्रॉपर तरीके की आपको ट्रेनिंग रहेगी उस काम को करने की, तो एक्सीडेंट को टाल सकते हैं, ठीक है। तो ये बेसिक रूल दूसरा है। तीसरा बेसिक रूल की हम बात करते हैं स्टे अलर्ट, यानी कि हमारे काम में हमेशा हमें सतर्कतापूर्वक काम करना है। दुर्घटनाएँ कभी भी घटित हो जाती है, होता ना भाई ऐसा कि नहीं होता है, कभी भी घट जाती है, ऐसा कोई ऐसा नहीं होता है, उसका कोई टाइम फिक्स नहीं होता है या किसी को बोल के नहीं होती, तो ऑलवेज स्टे अलर्ट। नंबर चार, चार में बात करूंगा, जो अपने कपड़े हैं, कपड़े हैं उसको सही तरीके के कपड़े पहनना। कई बार देखा होगा आपने लूज कपड़े रहते हैं, लूज कपड़े भी कई मशीनरी पार्ट रहते हैं उसमें फंस जाते हैं, तो उस कारण भी आपको कुछ नुकसान हो सकता है, इंजरी हो सकती है, चोट लग सकती है, या फिर आपने कोई ढीले वस्त्र पहन के आप हाइट में काम कर रहे हैं, आप एक, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा रहे हैं, कोई एमबी में फंस जाएगा, राफ्टर में फंस जाएगा, तो वो कपड़ा, ढीला कपड़ा भी नुकसानदायक है। नंबर पांच में बात करूंगा सही तरीके का टूल्स का इस्तेमाल करना। सही तरीके का टूल्स का इस्तेमाल कैसे करेंगे भाई? मान लीजिए कोई हमें ठोकने का काम कर रहे हैं तो उसके लिए मेलेट ही है बेस्ट, मेलेट ही इस्तेमाल करना। कई बार देखा होगा मेलेट अगर हाथ में नहीं तो कोई चाबी पाने से कोई ठोकने का काम कर लेते, या जो चाबी वहां जिस जगह लगाना चाहिए वो उस साइज का नहीं है बोल्ट, नट बोल्ट जो भी फास्टनर, फिर भी उसका उपयोग कर रहे हैं, तो वो सही तरीके का अगर हम इस्तेमाल नहीं करेंगे, स्लिप होएगा, स्लिप हुआ, स्लिपिंग ट्रिपिंग का कारण हो सकता है आपके हाथ में इंजरी आ सकती है। तो नंबर छह में बात करूंगा लिफ्टिंग एक्टिविटी। अपनी लिफ्टिंग एक्टिविटी क्या, जो भी मटेरियल हम एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाते हैं तो उस मटेरियल को सही तरीके के मशीनरी से उठाना, ठीक है। सही तरीके की मशीनरी से मतलब ये है कि जो भी मशीनरी से हम उठा रहे हैं उसको, उस मशीनरी पे जो भी हमने सीलिंग लगाई है, बेल्ट लगाई है, वो सही तरीके का होना। उसके बाद उस मटेरियल में प्रॉपर तरीके का टैगलाइन के साथ उस मटेरियल को शिफ्ट करना। जो मटेरियल हाथ से उठाने का उसको हाथ से उठाया जाए, अगर हाथ से उठाने के में उसमें अपना सक्षम नहीं है तो उस मटेरियल को ऐसा कोशिश ना करें, ठीक है। उसमें फिर जो भी मशीनरी का उपयोग है उससे उठाया जाए। नंबर सात, साइट पे हॉर्स प्ले जनरेट करना। हॉर्स प्ले मालूम है कितने लोगों को मालूम है horse play? Yes, horse play मजाक मस्ती, साइट के ऊपर मजाक मस्ती करना या कोई जोक्स करना, एक दूसरे के ऊपर जोक करना, ये भी एक्सीडेंट का कारण है भाई। ये Basic safety rule है, ये भी साइट पे नहीं होना चाहिए, ठीक है। कोई भी एक दूसरे पे जोक काम के दौरान ना करे और ना ही मजाक मस्ती करे, ये ध्यान रखना है हमें ऑलवेज। नंबर आठ में Basic safety rule की बात करूंगा, house keeping, better house keeping. Better house keeping से मतलब ये है काम स्टार्टिंग के दौरान हाउस कीपिंग करना, उसके बाद में जो शिफ्ट एंड हो जाती उसके बाद कई लोगों के अपने प्रैक्टिस में ये होता है कि भाई जो भी अपने टूल्स है, औजार है, वो जहां के तहां पड़े रह जाते हैं। ये गलत है भाई। जो भी अपना काम अगर हो गया, शिफ्ट एंड हो गई, अपना काम पूरा हो गया, तो उस औजार को अपने अपने स्टोर में व्यवस्थित तरीके से ले जाना, ताकि उसको व्यवस्थित आगे अपने को नेक्स्ट टाइम अपने को जल्दी से आसानी से मिल जाए, ठीक है। तो ये हाउस कीपिंग का बेटर ध्यान रखना, ताकि और वर्क प्लेस पे जहां काम कर रहे हैं उसका गुड हाउस कीपिंग करना, ताकि स्लिपिंग ट्रिपिंग से बचे। तो ये Basic safety rule है भाई, जो भी काम करेगा वो हाउस कीपिंग के साथ काम करेगा। नंबर नौ में बात करूंगा, नंबर नौ है रिपोर्टिंग। रिपोर्टिंग से मतलब ये है कोई भी एक्सीडेंट मान लीजिए हुआ है आज या कल में, तो उसको अपने सुपरवाइजर है या अपने जो भी बड़े अधिकारी है उनको बताना, उस चीज को छुपाना नहीं, ठीक है। बताने से मतलब ये होगा, उससे ये फायदा होगा आपको कि मान लीजिए आगे कोई ऐसी घटना हो रही है तो उससे हमें कैसे बचा जा सकता है, ठीक है। नंबर दस में बात करूंगा, फास्ट एडर का सही टाइम पे इस्तेमाल करना। First aid box, first aid दवाइयां, मेडिसिन। मान लीजिए किसी को चोट लगी तो उसको टालम टोली ना करे भाई, उसको बिल्कुल आपको उसकी मेडिसिन लेना है। अगर चोट लगी, इंजरी लगी तो उसको आपको एंटीबायोटिक दवाई लेना है उसके साथ में, ताकि कोई भी वो इन्फेक्शन ना फैले। ये Basic safety rule है, ठीक है। नंबर दस में safety rules की बात करूंगा तो नंबर दस में बात करेंगे तो कोई भी ऐसा कार्य आप करते हैं जो आपके नॉलेज में नहीं है तो ऐसे काम को ना करें, उसको बोलते हैं अननेसेसरी डेयरिंग। किसी भी काम को करने के लिए किसी भी हद तक नहीं जाना, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये दस safety rules मैंने आपको बताया अभी, ठीक है। तो दस safety rules जो बताए, Basic safety rule है साइट के ऊपर, अगर ये अपन अपना अमल करेंगे तो निश्चित तौर पे हम किसी भी प्रकार के वहां पे हानि, जोखिम या दुर्घटना से हम बचेंगे। तो साथियों, जब भी आप काम करो तो सुरक्षा के साथ में, Basic safety rules के साथ में काम करें और अपना ख्याल रखिए। आज का दिन आपका शुभ रहे, सुरक्षित हो। जय सुरक्षा।